हम क्या खाते है इसका प्रभाव हमारे स्वासदे पर अवश्य पढ़ता है लेकिन हमिस प्रकार के बर्तन में भोजन पकाते हैं इसSP था इसका खाना खा रहे है उसका हमारी सेहत पर К差 ससर पढ़ता है तो चलिए आज मैं आपको एक एकखर बताती हूँ कि सोना, चांदी, स्टील, पीतल, अलिम्यूनियम, तैमबा, लोहा, किस प्रकार के बरतन में खाना खाने और बनाने से हमारे सेहत और सभाव पर क्या असर पड़ता है तो वीडियो का पूरा जरूर देखेगा, सबसे पहले बात करते हैं सोने के बरतन के बारे मे चांदी, सोने के विपरे चांदी एक ठंडी धातू है, इसमें भोजन करने से सरीर को अंतरेक ठंड़क पहुच्टी है, इसमें भोजन बनाने और खाने से रिमार्ट तेज होता है, या भी हमारे आखों के लिए फायदे मंद है इसके अलावा पित दोश, कफ और वायू दोश को नियंतर करता है चांदी के बरतन में भोजन करने से फिरत तामबा, तामबे के बरतन में रखा पानी पीने से वक्ति रोग मुक्त होता है, या रक्त को सुध करता है, स्मरंज शक्ती अच्छी होती है, लिवर संबन्दी समस्या दूर होती है, और साथ इस सरीर के विश्याले तटवह को खतम कर देता है, और मोटापा कम करने म भी साय अक्षित होता है, सिर्फ पानी ही नहीं, खाना खाना भी इसमें फायरे मन्थ होता है, या बर्तर भोजन के पॉस्टिक तत्तव को बनाय रखता है लेकिन तांबे के बर्तर में भूल कर भी दूर कभी भी नहीं पीना चाहिए, इसे सरील को नुक्सान पहुचता है देरशारा आईरन मिलेगा जो कि भरपुर होजा पाने के लिए बेहत जरूरी है इसमें भोजन करने से शक्ती बढ़ती है या शरीर में जरूरी पोशक तत्व को बढ़ाता है साथ ही कई रोगों को खतम करता है या हमारे शरीर में सूजन और पीलापन नहीं आने देता कामला परोग को खतम करता है लेकिन इसमें खाना नहीं खाना चाहिए इससे बुद्धी कम होती और दिमाग का नाश होता है दूद लोहे के बरतन में पीना अच्छा होता है फिरस्टी यह एक ऐसा धातू है जो लगभग सभी घरों में बरतन के रूप में पाया जाता है आजकल म होता है तो फाइदा भी कुछ नहीं होता है इसमें भोजन बनाने या करने से हडिया कमजोर होती है मांसिक बिमारिया होती है लीवर और नर्वस सिस्टम को छती पहुचती है इसके साथ साथ किद्नी फिल होना टीबी अस्थमा दमा बात रोक सुगर जैसे गंभीर बिमारि होई है तो यह था कुछ ऐसी धातों के नम जुसमें भोजन पकाय और खाया जाता है को समझ में आ गया होगा कि आपको किसमें भोजन बनाना के सहत के जाद़ा फायदेमंद होगा और किसमें This video की संब क् में पटाइब sex application recording ना भूले वीदयो में्हाँ कर नहीं कि यृच कर